है कि हम लोग लीडर्शिप, पॉलिटिक्स और गवर्नेंस के बारे में सीख सके एक आदर्श देश कैसे चलाया जा सके वो सीख सके और जो नए नए जो इनोवेशन्स आ रहे हैं नए नए डेवलप्मेंट्स हो रही है उनके साथ हमारा देश कैसे बढ़ रहा है इस पर भी ह हम लोग चर्चाय करते रहते हैं नमस्कार आप देख रहे हैं मात्रगोरा और मैं हूँ व्यास कुमार मैं इस वक्त राम भाव महालगी प्रबोदिनी जोकी केशव सश्टी में यहां पर पार्तिया लोग तांत्रिक नेत्रतों संस्थान का एक कोर्स चलता है जिसमें देश पर के चुदिंता विद्यार्तियों को यहां पर एडिशन दिया जाता है और जो ऐसे विद्यार्ति जो राजदितिक छेत्र में जाना चाते उनके लिए इससे अच्छा कोई विकल्प हो नहीं सकता आज यहां पर मॉडल पालियामेंट्री का आयोजन हो रहा है हम मॉडल प विदान सभा के डेपिटी स्पिकर जॉन डिसुजा यहां पर आए है तो आए है आप अपना देखते हैं यहां के संसत की कारवाई संसत सभी जन प्रतिदियों से मिलकर बनती है सरकार को नियंत्रित और निलेशित करती है लोग अपने चुने हुए जन प्रतिदियों के जनाना मंत्रना देना आलोचना करना और लोगों की शिकायतों को यक्त करना होता है जबकि कार्य पालिका का कार्यव संसत द्वारा पारित किये गए बिलों को क्रियानवन करने का होता है और संसत की मंत्री परिशदी सामुवी ग्रूप से लोग सभा के प्रति उत्तरदाई होती है आप जो यह द्रश्च देख रहे हैं वह केशव सर्ष्टी इस्ति रामभाव मालगी प्रबोदिनी के आई आई डी एल अर्था बारतिय लोग तांत्रिक नेत्रत्व संस्थान द्वारा आयोजित सात्वी मौडल पाल्या मैंट्रिका है जिसमें बज़र सत्र को लेकर गोवा विदान सभा के डिप्टी स्पीकर मान्य जोसु आडी सुजा तथा आई आई डी एल के निर्देशक देविंद्र पई की विशे सूपस्तिती में 22 तता 23 परवरी एद्यूकेशन ओप आई आई डी एल के तहट शिक्षार्थी बज़र सत्र पर चर्चा कर रहे हैं नेत्रत वकोशल में नेताओं को प्रसिक्षित बनाने के प्रयासों के तहट मुंबई के निकट बाइंदर उत्तन इस्थित रामपाव मालगी प्रभोतिवी में आई आई डी एल द्वारा युवार राई डीतिव्टों को प्रसिशी करने की गरज से साथवे मोडल पाल्यामेंटरी का आयोजन किया गया आप देख रहे हैं यहां पक्ष और विपक्ष के बीच में काफी नौक जौक देखी जा रही है बारतिय लोग तंत्रिक नेत्रत्व संसान यानी इंडियन इंस्टिटीट ओप डेमोक्रेटिक लीडर्शिप द्वारा पिछले कई वर्षों से सेक्षनिक सत्रों के माध्यम से नेत्रत्व तता सासन को लेकर एक वर्षिया स्नात्त को तरपाटिकरम करवाया जाता है जहां पर नेत्रत्व राजनीती लोग तंत्र लोग नेती सहीत अनएक विश्यों पर प्रस्शिक्षन दिया जाता है और बारत के विबिन्द प्रांतों के कुछ चैलित विध्यारती ही इस कोर्ष में भाग ले सकते हैं मॉडल पाल्यामेंटरी के दौरां हमने गोवा विधान सभा की बिट्टी स्पीकर आदलनिय जोसुआ दिशुजा आई आई डियल के निर्देशक देविंद्र पई सहीत कुछ राजजीती के प्रस्शिक्षनारतियों से सीधी बात की तो उन्होंने क्या खळां आप सुनि सर आज यह मॉडल पाल्यामेंटरी का जो दो दीशिया या पायोजन हुआ है इसमें आज बेजट पर चट्टे होई और तो इसको लेकर आप क्या कहेंगे और राम बाव मालगी में मैं आई आई डियल जो चलता है उसको लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया रहेगी मैं पहले एक प्लाइट्फरम मिलता है थो अंडर्स्टेट ए प्रम्सिया यूँअ जो है उनको यहा आने को शिकनी को हमारे देश का पॉलिटिक्स कैसा चलता है और एक प्लाइट्फरम मिलता है to understand politics, to improve politics and जो लोगों को political interest है, उनको एक मौका मिलता है कि एक entry जैसे मिलते है कि अंदर system में अंदर आने के लिए so most importantly is opportunity, opportunity अगर मिलेंगी तो सब को एक chance मिलेंगे to represent अगर उनका लोकल एरिया का representation, whether it is हमारे पंचायत, नहीं तो जिल्ला, नहीं तो हमारे municipal corporation और MLA or MP, ऐसे इस मद्यम से हम लोग आगे रास्ते पे चल सकता है और एक, it gives an even playing field to people from all walks of political ideologies. Most importantly, to work as a team, to understand एक दूसरे के मन में क्या है, एक दूसरे का positives और negatives क्या क्या होते हैं, और how it is to come together, एक team के साथ काम करने के लिए और what is their input and their mindset के हमारे देश के लिए आगे कैसे बढ़ाने का और where we can take our nation forward, I think it is a very good platform, I am very happy to be here, I am very grateful to the organization for giving me this opportunity to be here and overlook this budget, I am truly, truly honored to be here to set an example. हम लोग गोवा से आई हुए है यह और यंग्स्टर्स के साथ इंटराइक करने के लिए एक अच्छे मुका मिले है मेरे को और I would like to inspire them as a politician to ensure that politics is not only about governance, but to do good for your society and for your fellow Indians across your region, your state and your country. सर, यह बारतिया नेत्र तो संस्तान से जो विद्यार्टी जाते हैं, यहां से जो सिख कर, तो बार जाके कोई MLA, MP या राज्येतिक चित्र में जाते हैं, कुछ मिनिस्टरों के पीए भी बनते हैं, तो आप तो कापी समय से इन बच्चों के बीच में, इन जिट्यार्टीों के बीच में, आपके क्या अदूपव है, और आगामी IADL के क्या ही होजना है? वैसे यह IADL के Post-Graduation Program की साथवी बैच है, हम Model Parliament यह पाठ्थिक्रम का हिस्सा करके हम Organize करते हैं, फर्स बैच से लेके हम यह करते आ रहे हैं, और फर्स बैच में मुझे याद है, हमने Introduce किया था, राम जनमभूमी मंदिर बिल, और जो बिल के प्रावधान थे, तभी तो वो कोर्ट में केस चली रहा था, लेकिन बिल के जो हमारे स्टूडन्स ने प्रावधान बनाये थे कि मंदिर के लिए एक जगा गवर्मेंट अलॉट करेगी और मस्जित के लिए भी गवर्मेंट जगा अलॉट करेगी मंदिर से कुछ एरिया दूर होकर, इंसिदेंटली वैसा ही जब सुप्रीम कोट का निरने आया, बिल में जो भी हमारे मॉडल पार्लेमेंट के बिल में जो प्रोविजन से वही सुप्रीम कोट में भी आये, बोलने का तातपर यह है कि हम जब मॉडल पार्लेमेंट लेते हैं तो स्टूडेंट सीखते हैं, समझते हैं, पार्लेमेंट में डिसकेशन कैसे होते हैं, डिबेट कैसे होते हैं, एक बिल कैसे बनता है, बिल में कड़े कर आप कितना लोगों तक पहुँच सकते हो और एक जागरुकता ला सकते हो आदर्ष्ट देश कैसे चलाया जा सके वो सीख सके और जो नए नए जो इनोवेशन आ रहे हैं नए नए डेवलप्मेंट्स हो रही है उनके साथ हमारा देश कैसे बढ़ रहा है इस पर भी हम लोग चर्चाय करते रहते हैं तो हमारा ग्यान उससे भी बढ़ता है और फिर हम आप पर हमले किये आपने बतोर प्रदान मंत्री कैसा अनुबम किया कैसे उसको रोखा जी हमने हमारे टीम ने या फिर हमारी रूलिंग पार्टी ने उनको अच्छे से जवाब दिया है लेकिन वो जो सुनने को तयार नहीं थे इसलिए उनको उनके शायर जवाब ना मिले ह क्योंकि हमने हमारे हमारे साइट से पूरे जवाब उनको दिए आज आपने लीडर ओप ऑपोजिशन की भूमी का निवाई है क्या कहेंगे नमस्कार आज इस रंबो मालगी प्रभुदिनी में जो आईडियल को चलता है उसमें आज मोडल पार्लेमेंट का आयोजन हुआ है उसमें आज मैं लीडर ओफ ऑपोजिशन की भूमी का निवाई हूँ इस मोडल पार्लेमेंट में हमें यह सीखने मिलता है कि कंस्ट्रक्टिव वे से हम अपोज कैसे करें खाली हला शोर मचा कर अपोज नहीं किया जाता है एक युवा को अगर राजनीती सीखनी है तो कंस्